Hey guys, welcome to Devbhoomi career point. तो देखिए, बॉर्डर सिक्योरिटी फोर्स सीमा सुरक्षा बल ने एक हज़ार बहत्तर पदों पर आवेदन मांगे हैं और ये Official Notification है, तो डिस्कस करते हैं, देखते हैं क्या क्या इसमें क्राइटेरिया है। तो कुल मिलाकर एक हज़ार बहत्तर पदों पर ये भर्ती है और ये पोस्ट है हेड कांस्टेबल की, radio operator and radio mechanic की, ठीक है। तो रेडियो मैकेनिक और रेडियो ऑपरेटर की हेड कांस्टेबल की ये भर्ती है और यहाँ पर आप ऑनलाइन केवल अप्लाई कर पाएंगे। जो लिंक इसका ओपन होगा वो चौदह मई से ओपन होगा, यहाँ पे साफ बोला गया है फोर्टीन फाइव टू थाउजेंड नाइनटीन, और फॉर्म आप ऑनलाइन अप्लाई कर पाएंगे बारह जून तक, ठीक है। पे स्केल की मैं बात करूँ तो लेवल फोर की ये पोस्ट है और बेसिक पे है पच्चीस हज़ार पाँच सौ यहाँ पे, और बाकी अलाउंस वगैरह जुड़कर लगभग चालीस तक आपकी सैलरी इसमें होगी, ठीक है। तो वैकेंसीज़ की बात करते हैं तो एक हज़ार टोटल वैकेंसीज़ हैं, एक हज़ार बहत्तर वैकेंसी, जैसे कि थंबनेल पे आप देख चुके होंगे। और जिसमें देखिए हेड कांस्टेबल रेडियो ऑपरेटर की हैं यहाँ पे टोटल तीन सौ वैकेंसी, और head constable RM radio mechanic की है सात सौ बहत्तर पोस्ट, ठीक है। तो एक हज़ार बहत्तर पोस्ट है यहाँ पे। और अब क्या क्या इसके लिए क्राइटेरिया है थोड़ा उसके बारे में डिस्कस करते हैं। तो देखिए इसमें तीन स्टेप में ये एग्ज़ाम आपका कंप्लीट होगा, रिटन टेस्ट होगा और फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होगा, और उसके बाद आपका मेडिकल एग्जाम इसमें लिया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पे दिया गया है, देखिए रिक्रूटमेंट डिटेल डेट्स दी गई हैं। देखिए तो सबसे पहले फर्स्ट फेज़ में रिटन टेस्ट होगा आपका अट्ठाईस जुलाई दो हज़ार उन्नीस तक ये टेस्ट हो जाएगा, ऐसा दिया गया है। सेकंड फेज़ में आपके पी एच टी, पी टी या डॉक्यूमेंटेशन होगा नौ अक्टूबर दो हज़ार उन्नीस। डिस्क्रिप्टिव रिटन टेस्ट होगा चौदह चौबीस नवंबर दो हज़ार उन्नीस, और थर्ड फेज में होगा आपका फाइनल मेडिकल एग्जामिनेशन तीस जनवरी दो हज़ार बीस तक ये कंप्लीट भर्ती हो जाएगी, ऐसा बोला गया है बीएसएफ के द्वारा, ठीक है। फाइनल रिजल्ट तो हेड कांस्टेबल जो रेडियो ऑपरेटर है यहाँ पे आपका सौ और सौ दो सौ नंबर का पूरा पेपर होगा। हेड कांस्टेबल रेडियो मैकेनिक में आपका डिस्क्रिप्टिव और आ, टेस्ट होगा दो सौ मार्क्स का होगा, ये भी ध्यान रखेंगे। तो अब देख लेते हैं कैसे टेस्ट होगा, ये एलिजिबिलिटी क्या है इसमें। सबसे पहले क्वालिफिकेशन की बात करते हैं तो हेड कांस्टेबल बनने के लिए आपके पास या तो आईटीआई का सर्टिफिकेट होना चाहिए, ध्यान रखेंगे साफ बोला गया यहाँ पे मैट्रिकुलेशन के बाद आपके पास दो साल का आईटीआई का सर्टिफिकेट होना चाहिए, रेडियो एंड टेलीविज़न और इलेक्ट्रॉनिक्स या computer operator programming assistant COPA का, या data preparation and computer software का, ठीक है। या तो आप इंटर पास होने चाहिए, ट्वेल्थ पीसीएम से होने चाहिए, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ मतलब विज्ञान और गणित विषय के साथ आप बारहवीं होने चाहिए साठ परसेंट मार्क्स के साथ, मतलब इंटर में आपके गणित विषय के साथ सिक्सटी परसेंट मार्क्स होने चाहिए। दोनों में सेम यहाँ पे एजुकेशनल क्वालिफिकेशन है, ठीक है, रेडियो मैकेनिक और रेडियो ऑपरेटर में। एज लिमिट की बात करते हैं तो देखिए अठारह से पच्चीस है जनरल के लिए, ठीक है। तो एटीन टू ट्वेंटी फाइव आपकी एज होनी चाहिए। बाकी एप्लीकेबल है, रिजर्वेशन है सभी अन्य जो भी रिलैक्सेशन होता है अन्य कास्टों को like S C S T and O B C को। तो ये हो गई इसकी एजुकेशनल क्वालिफिकेशन, ठीक है। अब बात करते हैं फिजिकल स्टैंडर्ड की। तो फिजिकल स्टैंडर्ड देखिए मेल कैंडिडेट्स के लिए जो हाइट है वन सिक्सटी एट है, चेस्ट होनी चाहिए एट्टी सेंटीमीटर और एक्सपेंशन के बाद एट्टी फाइव, ठीक है। फीमेल्स के लिए हाइट है यहाँ पे वन फिफ्टी सेवन।
बाकी देखिए मेडिकल स्टैंडर्ड तो सेम रहेगा जैसा पैरामेडिकल जो स्टैंडर्ड है मेडिकल का, ठीक है। आंखों का टेस्ट, कलर विजन टेस्ट सभी इसमें रहता है। ईडब्ल्यूएस को भी यहाँ पे रिजर्वेशन दिया जाएगा ऐसा बोला गया पूरा। ये देखिए मैं टेलीग्राम चैनल पे इसको पूरा शेयर कर दूंगा इस नोटिफिकेशन को, ध्यान रखेंगे। एक्स सर्विसमैन के लिए भी वहाँ पे डिपार्टमेंटल तो कुछ कोटा रखा गया है, ठीक है। और मेथड ऑफ सिलेक्शन थोड़ा देख लेते हैं यहाँ पे। देखिए फर्स्ट रिटन एग्जाम होगा आपका, तो पार्ट वन फिजिक्स आएगा, पार्ट टू इसमें मैथमेटिक्स, पार्ट थ्री केमिस्ट्री और पार्ट फोर में इंग्लिश और जीके होगा, ठीक है। तो यहाँ पर 200 मार्क्स का क्वेश्चन पेपर होगा पूरा, ध्यान रखेंगे, ध्यान ये दिया गया है। और साथ ही current affairs, history, geography and general science होगा यहाँ पे जीके के अंतर्गत, ध्यान रखेंगे। नेगेटिव मार्किंग हुई है वन बाई फोर की है, सौ क्वेश्चन है, दो मार्क्स एक क्वेश्चन के लिए है, तो दो सौ का पूरा यहाँ पे स्कोर होगा, ठीक है। और बाकी देखिए जो क्वालिफिकेशन मार्क्स है यहाँ पे दिया गया है, क्वालिफाई जो होगा आपका जनरल ओबीसी के लिए अड़तीस परसेंट मार्क्स लाना ज़रूरी है, एस सी एस टी के लिए थर्टी थ्री परसेंट, ठीक है, ध्यान रखेंगे। सेकेंड फेज़ में आपका देखिए यहाँ पे पीएसटी या जो फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट होता है वो होता है, ठीक है। तो मेल के लिए यहाँ पे देखते हैं, देखिए 1.6 किलोमीटर रेस है साढ़े छः मिनट में, लॉन्ग जंप है तीन दशमलव छः पाँच मीटर की, तीन चांस मिलेंगे, हाई जंप है एक दशमलव दो मीटर की, ठीक है। और फीमेल के लिए 800 मीटर की दौड़ है चार मिनट में, नौ फीट की लॉन्ग जंप है और तीन फीट की हाई जंप है, ध्यान रखेंगे। वेरिफिकेशन ऑफ ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स में आपके पास होना चाहिए educational certificate, ITI diploma certificate, इसमें पॉलिटेक्निक वाले भी भर सकते हैं, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अगर हाई स्कूल के बाद पॉलिटेक्निक की है किसी ने इलेक्ट्रॉनिक्स से तो वो भर सकता है इसको, ठीक है। आईटीआई तो भर ही सकता है, वो भी भर सकता है, ध्यान रखेंगे। थर्ड फेज़ में डिस्क्रिप्टिव टेस्ट होगा आपका, ठीक है, ध्यान रखेंगे, उसी से संबंधित आएगा, ट्रेड रिलेटिव होगा ये आई थिंक, और फिर डिक्टेशन टेस्ट होगा। बाकी सभी महत्वपूर्ण जो बातें इसमें बताई गई हैं वो आप देख लीजिएगा। और अगर कोई कैंडिडेट यहाँ पे रिफ़र वगैरह होता है तो पंद्रह दिन के अंदर आपको रीमेडिकल करवाना होगा, ऐसा भी बोला गया है, ठीक है। तो बाकी देखिए स्टार्ट डेट जो है इसको अप्लाई करने की चौदह मई से है और लास्ट डेट बारह जून रहेगी, ध्यान रखेंगे। सौ रुपये का इसमें फ़ीस होगी, ठीक है, चालान ऑनलाइन फ़ीस आप पेड करेंगे सौ रुपये मात्र। बाकी इसमें सेंटर कोड दिए गए, जहाँ भी आपको सेंटर भरना है अपना जिस क्षेत्र में, तो सेंटर भर सकते हैं। आपके लिए सबसे नज़दीक यहाँ पे दिल्ली का रहेगा, ठीक है, दिल्ली या देहरादून भी इसमें दे सकते हैं आपको सेंटर। तो बाकी जितने भी महत्वपूर्ण अगर कोई डाउट या कुछ हो आप प्लीज़ यहाँ पे मैसेज या कमेंट करके पूछिएगा मुझसे। और बाकी जब भी फॉर्म आएगा इसको भर लीजिएगा। और ऑफिशियल पूरा नोटिफिकेशन मैं सेंड कर रहा हूँ टेलीग्राम चैनल पे, तो टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लें, ठीक है। So thank you for watching guys, please do like and share. और देखिए यार मैं हमेशा कुछ नहीं बोलता आप लोगों से, लेकिन अभी बोलना चाहता हूँ कि जो भी वीडियो आप देखते हैं शेयर करें ना करें, सब्सक्राइब करें करें, लाइक ज़रूर कर दें, क्योंकि लाइक करने से कहीं ना कहीं थोड़ा अच्छा लगता है कि लोग पसंद कर रहे हैं वीडियो को और मोटिवेशन भी मिलता है कि मैं आपके लिए भी आगे अच्छे अच्छे टॉपिक तैयार कर पाऊँ, ठीक है। तो जल्दी मिलते हैं, ध्यान रखिएगा अपना।